बच्चों नमस्कार, मैं श्री शाह। आज मैं वर्ग नौ के लिए व्याकरण लेकर आया हूँ। बच्चों, आप लोगों को मालूम है कि जब भी हम लोग पाठ्य पुस्तक से संबंधित कोई भी पाठ पढ़ते हैं, उससे संबंधित कुछ व्याकरण भी होता है। पिछले वीडियो में हम लोग पाठ दो, दुख का अधिकार पढ़े हैं, उसी से संबंधित व्याकरण है, उसी पाठ से संबंधित व्याकरण है जिसे पढ़ना अनिवार्य है। तो चलिए हम लोग शुरू करें। यहाँ व्याकरण में क्या पढ़ना है मैं बता दूं। व्याकरण खंड से यहाँ चार चीज़ों को पढ़ना है। वह चार चीज़ कौन-कौन सी है तो ध्यान से सुनिए। मैं चार विषय टॉपिक बताऊंगा, खूब ध्यान से सुनिए। वो चार चीज़ें कौन-कौन सी होगी। एक पंचमाक्षर, दूसरा अनुस्वार, तीसरा अनुनासिक और चौथा अंतःस्थ वर्ण तथा ऊष्म वर्ण। यह चार चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। आप लोग ध्यान से सुनिए, समझ में जरूर आएगा। बच्चों, इस टॉपिक को ध्यान से देखिए। मैं इसे जूम करके दिखा रहा हूँ और पढ़कर सुना रहा हूँ आप लोगों को। ध्यान से देखिए। निम्नांकित शब्द समूहों को पढ़ो और समझो। क में दिया है कंघा, पतंग, चंचल, ठंडा, संबंध। ठीक इन्हीं शब्दों को ख में कैसे लिखा है इसको ध्यान से देखिए। ख में भी लिखा है कंघा, पतंग, चंचल, ठंडा, संबंध। बच्चों, इन दो पंक्तियों में क और ख, दो पंक्तियों में दूसरी पंक्ति में अनुस्वार का प्रयोग किया गया है और पहला पंक्ति में केवल पंचमाक्षर का प्रयोग किया गया है। मैं आप लोग से बता दूं कि पंचमाक्षर किसे कहते हैं। आप लोग व्याकरण में पढ़े हैं क ख ग घ अंग, क वर्ग का अंतिम अक्षर अंग, च वर्ग का अंतिम अक्षर ञ, ट वर्ग का अण, त वर्ग का न तथा प वर्ग का म। यह पांचवा अक्षर पंचमाक्षर कहलाता है। क से लेकर प वर्ग तक का पांचवा अक्षर पंचमाक्षर कहलाता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा कि पंचमाक्षर किसे कहते हैं। अब इन्हीं पंचमाक्षरों का प्रयोग कब अनुस्वार के रूप में, कब अनुनासिक के रूप में और क कब पंचमाक्षर के रूप में होता है, इसे मैं बताऊंगा, बताने जा रहा हूं। आप लोग ध्यान से देखिए। बच्चों, अब मैं आगे जो पढ़ रहा हूँ उस ध्यान से देखिए। यहाँ ध्यान देने की बात है, आगे इसे पढ़ रहा हूँ। ध्यान दो कि अंग, इय, अण, न और म ये पांचों पंचमाक्षर कहलाते हैं। मैं पहले बताया हूँ कि क से लेकर पवर्ग तक के अंतिम अक्षर को पंचमाक्षर कहते हैं। ठीक है, इनके लिखने की विधियाँ ऊपर बताया गया है, कंघा में, पतंग में, चंचल में, ठीक है, वगैरह वगैरह ऊपर दिया है। इसी रूप में या, या अनुस्वार के रूप में लिखा जाता है। अगर आप पंचमाक्षर के रूप में लिखते हैं तो या अनुस्वार के रूप में लिखते हैं तो दोनों सत्य होता है। जैसे अगर मैं चंदन, ऐसे लिखूं या चंदन ऐसे लिखूं। यहाँ पंचमाक्षर रूप में है और यहाँ अनुस्वार के रूप में है, दोनों ही शुद्ध है। बच्चों, बताना है कि पंचमाक्षर कब अनुस्वार के रूप में होता है और कब अनुनासिक के रूप में होता है। तो ध्यान से देखिए, जैसे अगर मैं लिखता हूँ चंपा, ठीक है, यहाँ अनुस्वार है। यह अनुस्वार किस पंचमाक्षर में बदलेगा? न में बदलेगा, म में बदलेगा, अंग में बदलेगा या इया में बदलेगा? ध्यान से देखिए, नियम है कि अनुस्वार के बाद जो अक्षर आया है उसी के पंचमाक्षर में यह अनुस्वार बदल जाता है। जैसे अनुस्वार वाला अक्षर हो गया च, ठीक है, ठीक इसके बाद अक्षर आया है प, तो प का पंचमाक्षर म होता है, म में ही यह बदल जाएगा, आधा म में बदलेगा। वैसे भी तो व्यंजन हल हलंत के रूप में ही लिखा जाता है, क ख ग घ अंग, तो सब में हलंत रहता है। तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है च, अब अनुस्वार बदलेगा प के पंचमाक्षर में, तो प का पंचमाक्षर होता है म, तो म आधा म, अब पूरा म लिखकर या तो हलंत दीजिए या आधा म दीजिए पा। ठीक उसी तरह से अगर पतंग है, लिखा गया है इसे पतंग, अब अनुस्वार को हटा देना है, तो अनुस्वार हटेगा तो उसका पंचमाक्षर क्या होगा, ध्यान देखिए। प, त, त के बाद वाला अक्षर क्या है तो ग, गंज ग का पंचमाक्षर क्या होगा तो अंग, तो अंग और ग, पतंग। अर्थात अनुस्वार जिस अक्षर पर होता है उसके बाद वाला अक्षर जो होता है उसी के पंचमाक्षर में अनुस्वार बदल जाता है। ठीक है, लेकिन जैसे पप्पू लिखा हुआ है, अब यहाँ अगर कोई भी व्यंजन दो बार आवे तो उसके लिए अनुस्वार का प्रयोग नहीं होता है। खैर आगे फिर आएगा, मैं समझाऊंगा, ध्यान से देखिए। आगे बढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर है अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा, कहाँ? एक पंचमाक्षर यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान दीजिए। यहाँ से, ठीक है, एक पंचमाक्षर जब दो बार आए तो अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। जैसे अम्मा, अम्मा में आधा म फिर म दोनों पंचमाक्षर है, इसमें अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। अन्न आधा न न दोनों पंचमाक्षर है, इसलिए यहाँ पर कोई अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। एक पंचमाक्षर दो बार दो बार आए तो पंचमाक्षर का प्रयोग नहीं होगा। फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> इसी प्रकार इनके बाद ध्यान दीजिए, यदि अंतः अस्त, आप लोग जान लीजिए कि इस बात को जानना जरूरी है, य र ल व इस चार अक्षर को अंतः अस्त वर्ण कहते हैं। फिर इसी प्रकार तालव्य स, मूर्धन स, दंत स और ह, ये चार वर्णों को ऊष्म वर्ण कहते हैं। तो चाहे वह अंतःस्थ वर्ण हो या ऊष्म वर्ण हो, चार आठ अक्षरों में, आठ वर्णों में कहीं भी शब्दों के अंदर आए, आठ वर्ण कहीं भी शब्द के अंदर आए तो अनुस्वार का प्रयोग होगा, परंतु उसका उच्चारण पंचम वर्णों में से किसी भी एक वर्ण की भांति हो सकता है, किसी भी वर्ण की भांति हो सकता है। जैसे ध्यान दीजिए, जैसे संशय लिखा हुआ है, यहाँ अनुस्वार का उच्चारण न की तरह संशय। संरचना, यहाँ अनुस्वार न की तरह उसका उच्चारण हो रहा है, तो वही करें अनुस्वार यहाँ न है, लेकिन वहीं आप संवाद में देखिए, संवाद, इसको हम संवाद नहीं कहते हैं, संवाद, म की तरह, एक ही अनुस्वार वहाँ न है और यही अनुस्वार यहाँ न है, म है। उसी तरह से यहाँ इसको पढ़ेंगे हम संहार, अर्थात बच्चों मैं बता दूं कि ह, व, र, तालव्य स, यह अंतःवस्थ वर्ण हो या ऊष्म वर्ण हो, इसके पहले अगर अनुस्वार है किसी अक्षर पर तो वह अनुस्वार कहीं न हो सकता है, कहीं अंग हो सकता है, कहीं म हो सकता है, वो कहीं भी किसी भी पंचमाक्षर में उसका उच्चारण हो सकता है। परंतु अगर वही किसी भी इन अक्षरों को छोड़कर किसी व्यंजन अक्षर के ऊपर अनुस्वार होता है, जैसे क, प, च, ठ, तो उसके बाद वाला जो अक्षर होता है उसके अनुसार पंचमाक्षर का उच्चारण होता है, अनुस्वार उसी तरह पंचमाक्षर में बदल जाता है। ठीक है, एक और बात बता दूं आप लोग को, ध्यान से सुनिए।
बच्चों, यह चिन्ह जो आप देख रहे हैं, यह चिन्ह है अनुस्वार का, लेकिन वही यहाँ देखिए, यह चिन्ह है अनुनासिक का। इसको अनुनासिक कहते हैं और इसे अनुस्वार कहते हैं और इसे अनुनासिक कहते हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि यह बिंदु है और यह चंद्र बिंदु है। अब देखिए कि कहाँ बिंदु का प्रयोग होता है और कहाँ चंद्र बिंदु का प्रयोग होता है, इसके प्रयोग के बारे में जानना जरूरी है। तो ध्यान से देखिए, इसमें लिखा भी है कि दोनों का प्रयोग में, दोनों का प्रयोग और उच्चारण में अंतर होता है। अनुस्वार का प्रयोग नीचे वाला लाइन में देखिए, अनुस्वार का प्रयोग व्यंजन के साथ होता है और अनुनासिक का प्रयोग स्वर के साथ होता है। आप लोग को मैं एक बार और बता दूं, अनुस्वार का प्रयोग व्यंजन के साथ, अनुनासिक का प्रयोग स्वर अक्षरों के साथ होता है। अब सीधे चलिए ऊपर, मैं बताता हूँ। जैसे ध्यान दीजिए, स व्यंजन अक्षर है, फिर यहाँ भी देखिए च व्यंजन अक्षर है, ठ व्यंजन है, इसके ऊपर जो है अनुस्वार का प्रयोग हुआ है, देख लीजिए। लेकिन अ स्वर है, बा देखिए बाट, बा आ रहा है, स्वर वर्ण की तरह उच्चारण है। मुंह, यहाँ देखिए मुंह अर्थात ये हर्ष उ लगा हुआ है, तो यहाँ अ, आ, उ, ई, ए, इन सब अक्षरों का उच्चारण, ये सभी अक्षर स्वर है। तो मैं बता दूं आप लोग को, ध्यान दीजिए कि व्यंजन अक्षरों के ऊपर बिंदु अर्थात अनुस्वार का प्रयोग होता है, स्वर अक्षरों के ऊपर अनुनासिक अर्थात चंद्र बिंदु का प्रयोग होता है। ठीक है, तो बच्चों मुझे आशा है कि आप लोग को इस वीडियो में चार चीज़ें अवश्य समझ में आ गया होगा। चार चीज़ें मैं बताया। पहला बताया पंचमाक्षर, क, च, ट, प के अंतिम अक्षर, कवर्ग, पवर्ग, चवर्ग के अंतिम अक्षर को पंचमाक्षर कहते हैं, जैसे अंग, य, न, म इत्यादि।
और पंचमाक्षर आप लोग को समझ में आ गया होगा। पंचमाक्षर कब अंश, अनुस्वार किस पंचमाक्षर में बदलेगा, तो आप लोगों को सीधे देखना है कि अनुस्वार वाले अक्षर के बाद कौन अक्षर है, उसी अक्षर के पंचमाक्षर में अनुस्वार बदलता है। फिर दूसरी बात कि इस वीडियो में बताया कि अंतः अस्त वर्ण और ऊष्म वर्ण अगर किसी शब्द में हो और उसके ऊपर और उसके पहले किसी अक्षर के ऊपर अनुस्वार हो तो वह अनुस्वार किसी भी पंचमाक्षर में बदल सकता है। जैसे मैंने बताया संवाद, संवाद, फिर से आपका जैसे संशय, संसद, संरचना, इस सब अक्षरों में मैं समझाया कि कहीं म होता है, कहीं न होता है। कब? कि जब अंतः अस्त वर्ण हो तब या उष्म वर्ण हो तब, और नहीं तो हर हर एक व्यंजन के ऊपर अगर अनुस्वार हो तो वह पंचमाक्षर में उसके बाद वाला अक्षर जो होता है उसे पंचमाक्षर में बदलता है। मैं दूसरा बात बताया आप लोगों को कि अनुनासिक अर्थात चंद्रबिंदु स्वर अक्षर के ऊपर लगता है, जहाँ स्वर का उच्चारण हो, और बिंदु अर्थात अनुस्वार व्यंजन अक्षर के ऊपर लगता है। ठीक है, तो इसे आप लोग बढ़िया समझिएगा। अगर किसी प्रकार का डाउट हो या समझ नहीं आया हो तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप पर या ग्रुप वाले व्हाट्सएप पर ज़रूर इसे बताइएगा, मैं फिर आपके डाउट को क्लियर करूँगा। धन्यवाद।